हरे कृष्णा, राधे राधे। वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की नवमी को सीता नवमी कहते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इसी दिन माता सीता का प्राकट्य हुआ था। वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की नवमी को पुष्य नक्षत्र के मध्याह्न काल में जब राजा जनक संतान प्राप्ति की कामना से यज्ञ की भूमि तैयार करने के लिए हल से भूमि जोत रहे थे, उसी समय पृथ्वी से एक बालिका का प्राकट्य हुआ। उस बालिका का नाम सीता रखा गया। इसीलिए इस दिन को सीता नवमी या जानकी नवमी के रूप में मनाया जाता है। मान्यता है कि जो व्यक्ति इस दिन का व्रत करता है, श्री राम सीता का विधि विधान से पूजन करता है, सीता नवमी की कथा को पढ़ता है अथवा सुनता है, उसे सोलह महादानों का फल, पृथ्वी दान का फल और समस्त तीर्थों के दर्शन का फल मिल जाता है। तो आइए सुनते हैं सीता नवमी की पावन कथा। सीता नवमी की पौराणिक कथा के अनुसार मारवाड़ क्षेत्र में एक वेदवादी श्रेष्ठ धर्मधुरीन ब्राह्मण निवास करते थे। उनका नाम देवदत्त था। उन ब्राह्मण की बड़ी सुंदर रूपवती पत्नी थी। उसका नाम शोभना था। ब्राह्मण देवता जीविका के लिए अपने गांव से अन्य किसी गांव में भिक्षाटन के लिए गए हुए थे। इधर ब्राह्मणी कुसंगत में पड़कर व्यभिचार में प्रवृत्त हो गई। अब तो पूरे गांव में उसके इस निंदित कर्म की चर्चाएं होने लगी, परंतु उस दुष्टा ने गांव ही जलवा दिया। दुष्कर्मों में रत रहने वाली वह दुर्बुद्धि मरी तो उसका अगला जन्म चांडाल के घर में हुआ। पति का त्याग करने से वह चांडालिनी बनी। ग्राम जलाने से उसे भीषण कुष्ठ हो गया और व्यभिचार कर्म के कारण वह अंधी भी हो गई। अपने कर्म का फल उसे भोगना ही था। इस प्रकार अपने कर्म के योग से दिनों दिन दारुण दुख प्राप्त करती हुई देश देशांतर में भटकने लगी। एक बार देवयोग से भटकती हुई कौशलपुरी पहुंच गई। संयोग से उस दिन वैशाख महाशुक्ल पक्ष की नवमी तिथि थी, जो समस्त पापों का नाश करने में समर्थ है। सीता नवमी के पावन अवसर पर भूख प्यास से व्याकुल वह दुखियारी इस प्रकार प्रार्थना करने लगी, हे सज्जनों, हे महाभागो, मुझ पर कृपा करो और कुछ भोजन सामग्री मुझे दे दो, मैं भूख से मरी जा रही हूँ। ऐसा कहती हुई वह श्री कनक भवन के सामने एक हजार पुष्प मंडित स्तंभों से गुजरती हुई उसमें प्रविष्ट हुई। उसने पुनः पुकार लगाई, भैया कोई तो मेरी मदद कर दो, मुझे कुछ भोजन दे दो। इतने में ही एक भक्त ने उससे कहा, देवी आज तो सीता नवमी है, भोजन में अन्न देने वाले को पाप लगता है, इसीलिए आज तो अन्न नहीं मिलेगा। कल पारणा करने के समय आना, ठाकुर जी का प्रसाद भेंट भर पेट मिलेगा, पर वह नहीं मानी। अधिक कहने पर उस भक्त ने उसे तुलसी और कुछ जल प्रदान कर दिया। वह पापिन भूख से मर गई, परंतु इसी बहाने अनजाने में ही उससे सीता नवमी का व्रत पूर्ण हो गया। अब तो परम कृपालिनी ने उसे समस्त पापों से मुक्त कर दिया। इस व्रत के प्रभाव से वह पापिन निर्मल होकर स्वर्ग में आनंद पूर्वक अनंत वर्षों तक रही। तत्पश्चात वह कामरूप देश के महाराज जयसिंह की महारानी कामकला के नाम से विख्यात हुई। उस महान साध्वी ने अपने राज्य में अनेक देवालय बनवाए, जिनमें श्री जानकी रघुनाथ की प्रतिष्ठा कराई। सीता नवमी पर जो श्रद्धालु माता जानकी का पूजन अर्चन करते हैं, सीता नवमी की कथा को पढ़ते अथवा सुनते हैं, उन्हें सभी प्रकार के सुख सौभाग्य प्राप्त होते हैं। इस दिन श्री जानकी स्तोत्र, रामचंद्राष्टकम, श्री रामचरितमानस आदि का पाठ करने से मनुष्यों के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। हरे कृष्णा, राधे राधे।